Hi students, my name is Faiz Shakir. Welcome to second lesson of geography, physical features of India. बच्चों, आज की इस वीडियो में हम लोग बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करने जा रहे हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए ताकि जो मैं आपको पढ़ाऊँ वो अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। आज के इस वीडियो में हम लोग इंडियन आइलैंड्स को डिस्कस करेंगे। आइलैंड समझते हैं, वैसा एरिया जो चारों तरफ से पानी से घिरा होता है उसको आइलैंड कहते हैं। इस वीडियो में हम लोग जो है भारत में जो मेजर आइलैंड्स ग्रुप्स हैं उनको डिस्कस करेंगे। यानी कहने का मतलब है कि अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स और लक्षद्वीप आइलैंड्स को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं कि अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स का लोकेशन कहाँ पर है, मतलब अंडमान और निकोबार आइलैंड एक्चुअली है कहाँ पर। ठीक है, तो कहता है कि अंडमान एंड निकोबार आइलैंड जो है वह बे ऑफ बंगाल में है, मतलब बंगाल की खाड़ी में है, और लक्षद्वीप आइलैंड्स जो है वह अरबियन सी में है। अब हम समझने की कोशिश करेंगे कि अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स का फॉर्मेशन कैसे हुआ। अगर आपको थ्योरी ऑफ प्लेट टेक्टोनिक्स याद है तो उसमें मैंने बताया था कि डिफरेंट फिजिकल फीचर्स का फॉर्मेशन कैसे हुआ था। ठीक है, अगर वो आपको समझ में आया होगा तभी अब जो मैं पढ़ाऊँगा वो समझ में आएगा। तो कह रहा है कि Andaman and Nicobar islands were formed due to collision between Indian plate and Burma minor plate, part of Eurasian plate. कहता है कि अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स का फॉर्मेशन इंडियन प्लेट और बर्मा माइनर प्लेट के टकराने से हुआ, जो कि यूरेशियन प्लेट का हिस्सा है। Similar to formation of Himalayas, मतलब जिस तरह से हिमालय का फॉर्मेशन हुआ है आप देखेंगे कि उसी तरह से इंडियन प्लेट और बर्मा माइनर प्लेट के टकराने से अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स का फॉर्मेशन हुआ है। तो बात समझ में आ गई। Andaman and Nicobar islands were formed due to collision between Indian plate and Burma minor plate, part of Eurasian plate, similar to formation of Himalayas. अब हम लोग आगे समझने की कोशिश करते हैं।
अब हम लोग समझ, समझने की कोशिश करते हैं कि लक्षद्वीप आइलैंड्स जो है वह कहाँ है। जैसे मैंने आपको बताया कि लक्षद्वीप आइलैंड्स जो है वह आप देखेंगे कि अरबियन सी में है, ठीक है। और कहता है क्या कि लक्षद्वीप आइलैंड्स जो है वह कोरल आइलैंड्स हैं और ये जो आइलैंड्स जो हैं वह रीयूनियन हॉट स्पॉट वॉल्केनिज्म्स के हिस्से हैं, ठीक है। फिर आगे कहता है, अगर हम लोग आगे समझने की कोशिश करें तो कह रहा है कि जो है other than these two groups there are islands in Indo Gangetic delta. कहता है कि ये जो दो आइलैंड ग्रुप्स हैं, यानी कहने का मतलब अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स और लक्षद्वीप आइलैंड्स, ठीक है। कहता है कि इसके अलावा भी बहुत सारे आइलैंड्स हैं जो इन, जो इंडो गैंगेटिक डेल्टा में पाए जाते हैं and between India and Sri Lanka, और इंडिया और श्रीलंका के बीच में, ठीक है। बात समझ में आ रही है। अब हम लोग आगे जो है वह डिस्कस करते हैं अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स को थोड़ा सा और डिस्कस करते हैं। कहता है कि आप देखेंगे कि अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स में टोटल जो है वह 265 बड़े आइलैंड्स हैं और जो है कुछ जो है वो छोटे आइलैंड्स हैं। ये मतलब 265 बड़े और छोटे आइलैंड्स की मदद से अंडमान और निकोबार आइलैंड्स का ग्रुप बनता है। ये मैंने आपको बता दिया है, ठीक है, इसको ध्यान में रखिएगा। फिर अगर हम बात करें तो कहता है क्या कि the Andaman islands are divided into three main islands. कहता है कि अंडमान आइलैंड्स को जो है वह हम मेनली तीन आइलैंड्स में डिवाइड कर सकते हैं, नॉर्थ, मिडल एंड साउथ, ठीक है। कहता है क्या Duncan passage separates Little Andaman from the South Andaman. कहता है कि डंकन पैसेज जो है वो आप देखेंगे कि लिटिल अंडमान को सेपरेट करता है साउथ अंडमान से, ठीक है। Port Blair the capital of Andaman Nicobar islands lies in the South Andaman. कहता है कि पोर्ट ब्लेयर जो कि कैपिटल है अंडमान निकोबार आइलैंड्स का, वह कहाँ पर है बाबू? तो कहता है कि वह जो है साउथ अंडमान में है, ठीक है। चलिए अब हम लोग जो है वह देख लेते हैं लक्षद्वीप आइलैंड्स के बारे में। कहता है in the Arabian Sea there are three types of islands. कहता है कि अरबियन सी में तीन तरह के आइलैंड्स हैं। एक है एमिन डिवी आइलैंड्स, ठीक है। इसमें आप देखिएगा कि consisting of six main islands, ठीक है, ये छः मेन आइलैंड से मिलकर बना हुआ है। Amini, Kelton, Chetlat, Kadmat, Bitra and Perumalpar, ठीक है। नाम याद करने की ज़रूरत नहीं है, अगर याद कीजिएगा तो बेहतर है, लेकिन समझ लीजिए कि लक्षद्वीप आइलैंड्स को हम तीन टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं। एक है एमिन डिवी आइलैंड्स, ये मेनली सिक्स आइलैंड से बना हुआ है, एमिनी, केल्टन, चेटलैट, कैडमैट, बित्रा और पेरुमल पार। फिर जो है इसका सेकेंड टाइप जो है उसका नाम है लक्काडीव आइलैंड्स, ये फाइव मेजर आइलैंड से बना हुआ है, एंड्रोथ, कालपेनी, कावारट्टी, पिट्टी और सोहेली पार। उसके बाद जो तीसरा जो है उसका नाम है मिनी कोए आइलैंड। आप देखेंगे कि at present these islands are collectively known as Lakshadweep. कहता है कि जो तीनों जो टाइप्स जो हैं लक्षद्वीप आइलैंड्स के, उनको प्रेजेंट में एक साथ लक्षद्वीप कहते हैं। The Lakshadweep islands are a group of 25 small islands. कहता है कि जो लक्षद्वीप आइलैंड जो है वह 25 छोटे छोटे आइलैंड्स का ग्रुप है, ठीक है। उसके बाद कहता है क्या कि आप देखेंगे कि Amindivi islands are the northern most, मतलब नॉर्थ में जो आइलैंड पाया जाता है लक्षद्वीप आइलैंड्स में वो एमिनडिवी आइलैंड्स है, while the Minicoy island in the southern most, जबकि मिनिकोय आइलैंड जो है वह लक्षद्वीप के एकदम साउथ में पाया जाता है, ठीक है। फिर कहता है अगर आप देखें तो कहता है the largest and the most advanced is the Minicoy island with an area of 4.53 square kilometre. कहता है कि सबसे बड़ा कोई अगर आइलैंड है तो वह है, और बहुत जो एडवांस्ड आइलैंड जो है वह है मिनिकोय आइलैंड, जो कि उसका एरिया जो है वो 4.53 स्क्वायर किलोमीटर है।